अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला आपको हर बीमारी हर परेशानी से दूर रखे, आमीन सुम आमीन। और मैं व्लॉग स्टार्ट करी सुबह के टाइम से, क्योंकि आज मेरे घर में आने वाले हैं गेस्ट और मैंने जल्दी से बना ली थी अपने लिए चिकन का ब्रेकफास्ट, क्योंकि पापा लेकर के आए थे गेस्ट के लिए चिकन। तो मैंने कहा क्यों ना मैं भी थोड़ा सा बना करके इसे खा लेती हूँ और इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पर देखिए मैं वेट कर रही थी, घर बिल्कुल पूरा साफ़ था। मैं सोचती हूँ रोज़ घर इतना ही साफ़ रहा करे और जब कोई गेस्ट आने वाला होता है तो कोई फैलाता भी नहीं है जल्दी कि जब तक गेस्ट नहीं आएंगे घर साफ़ तो रहे। तो काश ऐसा रोज़ हुआ करे और रोज़ गेस्ट आया करें। और गर्मी लेकिन बहुत ज़्यादा हो रही है और गर्मी में तैयार बस नहीं हुआ जाता गेस्ट के सामने इतनी देर तक कि। और मैंने ऊपर से ये पहना था ये वाला ड्रेस और मैं वेट करी थी कि जल्दी से गेस्ट आए और फिर मैं इसे चेंज कर दूँ, क्योंकि इतनी देर तक मुझसे ये पहना नहीं जा रहा था। और यहाँ पे बन गया था मुर्गी चावल और मैंने थोड़ी सी जो फ्राइड चिकन थी उसको खा ली थी इस राइस के साथ। और यहाँ पे देखिए हो गई थी शाम, गेस्ट आके चले गए थे। फिर मैंने कहा कि क्यों ना मैं इस पेड़ों में पानी डाल दूँ, क्योंकि आज मैं सुबह डालना भूल गई थी। और ये देखिए मेरा कज़न आया हुआ था तो मैंने उसको, उसको खानी थी मैक्रोनी। उसने कहा कि आप मैक्रोनी बना दे, तो मैंने कहा कि चलो मैक्रोनी लेकर के आ जाओ बाहर से। और फिर यहाँ पे आप कोई सी भी शेप की और मैक्रोनी ले सकते हैं। ये क्विकेस्ट और ईजीएस्ट रेसिपी है और जैसे झटपट बन जाएगी। यहाँ पे आप लोगों ने ले लेना है मैक्रोनी, इसे कर लेना है वॉश। और हमेशा चाहे पैकेट ही क्यों ना हुआ करे, आप लोग वॉश कर लिया करिए। आप लोग भी मैक्रोनी जल्दी मत वॉश कीजिएगा, थोड़ी देर बाद वॉश कीजिएगा। मुझसे यहाँ पे हो गई थी मिस्टेक, मैंने जल्दी वॉश कर दिया था। और मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आप लोगों को वॉश कब करना है। यहाँ पे लेना है आपको एक बड़े साइज़ का टमाटो, एक बड़े साइज़ की अनियन, इनको कर लेना है चॉप। और यहाँ पे आपको लेने हैं मसाले वन टीस्पून के हिसाब से salt, one teaspoon black pepper powder, one teaspoon ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर एंड पिंच ऑफ हल्दी। और बस यही रहेंगे इसके इंग्रेडिएंट्स। और यहाँ पे मैंने ले ली थी चीज़, क्योंकि मेरे कज़न को चीज़ी पास्ता ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आपको जो सब यूज़ करना हो आप कोई सी भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। और यहाँ पे मैंने ले लिया था one teaspoon soya sauce, one teaspoon vinegar sauce. और यहाँ पे ले रही थी ginger and garlic paste one teaspoon से भी कम, हाँ यानी हाफ़ टी स्पून। और यहाँ पे आपको पैन में डाल देना है फोर टी स्पून के हिसाब से ऑयल। और जब ऑयल हो जाए उसमें डाल देनी है आपको अनियन। और अगर आप कड़वा तेल ले रहे हैं तो ऑयल को हो जाने दीजिए थोड़ी देर के लिए गरम, तब आप उसे यूज़ कीजिएगा। मैंने यहाँ पे कड़वा तेल नहीं लिया था, रिफाइंड ऑयल लिया था। और यहाँ पे आपको डाल देना है इसके अंदर अनियन। अनियन हो जाए ट्रांसलूसेंट तो इसके अंदर आप थोड़ी देर इसको चलाइए अच्छे से, और नीचे वरना लग जाता है क्योंकि मेरा पैन नॉन स्टिक नहीं था। और मैंने इसमें डाल दिया था one teaspoon ginger gar half teaspoon ginger garlic paste. और ये देखिए जब आप गार्लिक डालेंगे इसका अरोमा बहुत अच्छा आएगा। तो थोड़ी देर से हो जाने दीजिए। इसके बाद आप डाल दीजिए इसमें टमाटोज़। और जितना कम ज़्यादा आपको टमाटो करना हो, क्योंकि मेरे कज़न को ज़्यादा टमाटो तो नहीं पसंद, इसलिए मैंने ज़्यादा टमाटो यहाँ पे यूज़ नहीं किया, क्योंकि फिर कज़न लोग बाद में निकाल देते हैं मेरे।
आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके घर में ऐसा कौन है जो टोमेटोज़ और अनियन भी निकाल देते हैं, क्योंकि मेरे कज़न्स अक्सर कुछ टोमेटोज़ निकाल देते हैं और कुछ अनियंस निकाल देते हैं। तो मेरे साथ तो अक्सर बहुत होता है कभी कभी तो मुझे सादा भी पास्ता बनाना पड़ता है। और यहाँ देखें, ये इसको मैंने ढक करके पका लिया ताकि ये जो है ना सॉफ्ट हो जाए और गल जाए। और जैसे ही ये गल जाएगा, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन ये बहुत झटपट रेसिपी है। और यहाँ पे जैसे ही ये कवर इसको कवर करके रख दें और ये गल जाएगा खुद से ही। और जैसे यहाँ पे ये गल जाएगा, इसके अंदर आपको ऐड कर देना है सारे मसाले जो हम लोगों ने, मैंने आपको बताए थे। और इसके बाद इसे थोड़ा सा पका लें, यानी मिक्स कर लें और इसके बाद इसमें डाल दें ये पास्ता। और ये देखिए मुझसे यहाँ पे ये हो गई थी गलती, क्योंकि मैंने पास्ता जल्दी वॉश कर लिया था। आपको जल्दी नहीं करना, जब मसाला आप लोग का बन के रेडी हो जाएगा तब आप लोगों ने पास्ता वॉश करना है। यहाँ देखिए मुझसे मिस्टेक हो गई थी क्योंकि मैंने बहुत देर पहले वॉश करके रख दिया था। और एक्चुअली मैं ट्राईपॉड से वीडियो बना रही होती ना तो थोड़ा सा अभी मैं न्यू हूँ तो मुझे इतनी जल्दी समझ में नहीं आ रहा होता है ट्राईपॉड यूज़ करना। यहाँ डाल देना है आपको एक टेबल स्पून सोया सॉस और एक टीस्पून, यहाँ पे मैंने एक टीस्पून भी बहुत कम डाला था क्योंकि अक्सर मुझसे खट्टा हो जाता है, तो मैंने एक टीस्पून डाल दिया था विनेगर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट तो आ जाता है वैसे। और उसके बाद यहाँ पे इसे मिक्स कर दीजिए और इसमें डाल दीजिएगा एक दो गिलास के बराबर पानी और इसे कर दीजिएगा ढक के बंद। और यहाँ पे ये देखिए सब चीज़ें मैंने मिक्स कर दी और मैंने इसको कर दिया है बंद। और यहाँ पे इसे लगेंगे सिर्फ फिफ्टीन मिनट्स और जितनी जल्दी आपका पास्ता गल जाए आप चेक कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे खा के चेक किया था कि पास्ता गला है या नहीं। अगर पास्ता गल जाएगा तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अक्सर जल्दी ही गल जाता है पास्ता वैसे। और फिर मैंने कहा कि क्यों ना मैं अपने लिए बना लेती हूँ चाय, क्योंकि आज मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा था। मेरी दो तीन दिन से तबीयत ठीक नहीं, मेरे सर में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। और यहाँ पे मैं पास्ते में पानी इसका यानी पूरा वो कर रही थी कि पूरा पानी ख़त्म हो जाए, क्योंकि मेरे कज़न लोग थोड़ा सूप ही नहीं खाते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने इसके साथ साथ दोनों चीज़ें एक साथ लगा दी थी। और यहाँ पे ट्राईपॉड जब यूज़ करो तो थोड़ा उसको मतलब you know मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे मैंने साथ में चाय बना ली थी। और आप लोग मुझे ज़रूर बताइए कि आप लोग पहले दूध डालते हैं चाय में या फिर पानी, क्योंकि मैं तो अक्सर पानी पहले डालती हूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने इसमें डाल दिया था मैगी का थोड़ा सा मसाला, यानी हाफ़ टी स्पून आपको मैगी का मसाला डाल के इसे कर देना एंड में मिक्स। और ये देखिए बन के रेडी हो गई है। वो ये थी हमारी क्विकेस्ट रेसिपी और इसमें आपको बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं इसे बॉयल वॉयल करने की पास्ता वगैरह को, ये बहुत जल्दी बन जाती है। और मैं अक्सर ऐसे बनाती हूँ क्योंकि मेरे कज़न अक्सर यही डिमांड करते हैं कि आप भी प्लीज़ मैक्रोनी बना दीजिए। और यहाँ पे मैंने कर लिया था सर्व सब कुछ और मैं लेकर के जा रही थी इसे ऊपर, क्योंकि सब बैठे थे ऊपर। और बस आज का यही था व्लॉग मेरा। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी आज की कैसी लगी। और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, lots of love, stay connected.
Spend a day looking blank out the window.